Hi friends, welcome to my YouTube channel Ashif Azad. मैं आसिफ आज आपको बताऊंगा, ये RGPV में क्वेश्चन पूछता है, civil engineering qsc-2 का क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हर बार पूछता है, इस बार भी शायद पूछे ये क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको देखेंगे। लेकिन इससे पहले आपने मेरा ये पहला वाला वीडियो नहीं देखा तो पहले वो देख लीजिए। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेप्टिक टैंक का क्वेश्चन है, 10 नंबर में पूछता है। अगर ये वीडियो देखना है तो इसका लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से जाके देख लीजिएगा। आज हम देखेंगे ये नया क्वेश्चन, rivet value निकालना इसमें। पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं, calculate the rivet value for double riveted double cover butt joint. The thickness of main plate and cover plates are 20 mm and 8 mm respectively. The diameter of rivet is 20 mm. Take permissible shear stress as 100 Newton per mm square and permissible bearing stress as 300 Newton per mm square. सबसे प्या-, सबसे पहले क्या करेंगे, इसका डाटा लिखेंगे, क्या क्या दिया इसमें, गिवन डाटा लिखेंगे। Thickness of main plate, thickness of main plate दिया यहाँ पे 20 mm, और उसके बाद thickness of cover plate, thickness of cover plate दिया है 8 mm। तो ये डबल, डबल कवर है तो 8 में 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये 16 mm हो जाएगा। उसके बाद nominal diameter of rivet, nominal diameter दिया हुआ है 20 mm, और वहाँ पे ग्रॉस diameter ऑफ रिवेट निकालेंगे। ग्रॉस diameter ऑफ रिवेट निकालते हैं, 20 mm है तो 20 प्लस 1.5 ऐड करेंगे, क्योंकि थर्ट-, 25 से नीचे अगर रहेगा रिवेट का डायमीटर तो 1.5 ऐड करेंगे, और 25 से ऊपर आएगा diameter रिवेट का तो उसमें 2 ऐड करेंगे। तो ये 25 mm से नीचे है इसीलिए इसमें 1.5 ऐड करेंगे। तो ग्रॉस diameter ऑफ रिवेट हो जाएगा 21.5 mm। उसके बाद permissible shear stress, permissible shear stress दिया अपना यहाँ पे 100 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। उसके बाद permissible bearing stress, permissible bearing stress भी दिया है 300 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। अब देखिए अब क्या करेंगे हम, सबसे पहले क्या करेंगे, calculate shear strength, shear strength निकालेंगे। कैलकुलेट शियर स्ट्रेंथ को हम पी एस से डिनोट करेंगे। तो इसका फॉर्मूला होता है N into pi upon four into D square into F S. और इसमें हम यहाँ पे 2 लिखे हैं, 2 इसलिए लिखे हैं क्योंकि इसमें डबल कवर है इसलिए यहाँ पे 2 लिखे हैं। एन जो होता है नंबर ऑफ रिवेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्मूला में पुट कर देते हैं इसका वैल्यू, तो 2 की जगह पे 2 और एन, एन के जगह पे यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा है डबल रिवेटेड लिखा है, डबल रिवेटेड लिखा है इसलिए यहाँ पे एन के जगह पे 2 ऐड करेंगे। उसके बाद पाई अपन फोर इंटू डायमीटर कितना है 21.5 है, 21.5 के स्क्वायर into hundred. तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा P S is equal to one forty five point two two into ten to the power three newton. उसके बाद क्या निकालेंगे, बियरिंग स्ट्रेंथ। बियरिंग स्ट्रेंथ को पी बी से डिनोट करेंगे। तो बियरिंग स्ट्रेंथ का फॉर्मूला आता है N into D into T into F B, ठीक है। और एन अपना टू है और डायमीटर कितना है twenty one point five into thickness कितना है sixteen M M. Sixteen M M किस किस से, तो क्या करते हैं इसमें जो प्लेट्स है उसका थिकनेस जो सबसे कम होता है वही लेते हैं। इसका देखिए main प्लेट्स का थिकनेस ट्वेंटी एम एम है और थिकनेस cover plates का सिक्सटीन एम एम है, तो इसमें से कम जो है उसको हम लोग थिकनेस मानते हैं। इसमें कम है सिक्सटीन, इसीलिए यहाँ पे हम लोग सिक्सटीन लिए हैं, ठीक है। तो thickness sixteen into F B, F B दिया हुआ है, एफ बी देखिए एफ बी यहाँ पे दिया हुआ है थ्री हंड्रेड न्यूटन, ठीक है। तो यहाँ पे एफ बी थ्री हंड्रेड ले लिया। अब पी बी को कैलकुलेट करेंगे, इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा two hundred six point four into ten to the power three newton, ठीक है। अब देखिए, अब calculate rivet value. Rivet value क्या होता है, डिफिनेशन से हम समझते हैं। rivet value बोलता है कि minimum value of P S and P B, ठीक है। तो minimum value of P S, P S और पी बी का जो सबसे कम वाला वैल्यू होगा वही अपना rivet value होगा। तो सबसे कम कौन सा है, वन फोर्टी फाइव है, ठीक है। ये ज़्यादा है, ये कम है, तो यही हो जाएगा अपना rivet value. तो rivet value is equal to one forty five point two two into ten to the power three newton answer. अगर आप चाहते हैं कि इसमें, इसमें और आता है क्वेश्चन इस टाइप का जिसमें इफिशियंसी निकालना होता है, ज्वाइंट ऑफ रिवेट निकालना होता है, स्ट्रेंथ निकालना होता है, अगर उस टाइप से आप क्वेश्चन चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, हम उस पर भी एक वीडियो डाल देंगे, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.